दोस्तों, हमने पहले वाले वीडियो में देखा था कि ये जो Dhan app है उसमें आप option trading कैसे कर सकते हो, पर मैंने एंड में ये भी बताया था कि ऑप्शन ट्रेडर का अलग से ऐप भी अवेलेबल है। तो आज जो है इस ऐप का मैं पूरा आपको वॉक थ्रू दे दूंगा और कैसे आप ट्रेड कर सकते हैं वो भी दिखा दूंगा। dhan option trader का ऐप खोल लीजिए। तो दोस्तों, आपके पास अगर Dhan का अकाउंट नहीं है तो मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करी है, फटाक से जाओ और आपका अकाउंट जो है वो बना कर आ जाओ। तो फिलहाल जो है दोस्तों, हम आ चुके हैं dhan option trading के ऐप पर और यहाँ पे जो है आप इसका होम स्क्रीन देख सकते हो। तो इसके होम स्क्रीन पे ऑब्वियसली अगर आप लॉगिन करोगे तो यहाँ आपको आपको नाम वगैरह आपका दिख जाएगा और यहीं से आप जो है प्रोफाइल भी एक्सेस कर सकते हो। हाँ, अगर आप ऊपर की तरफ देखोगे तो यहाँ पे आप फिन निफ्टी देख रहे हो। फिन निफ्टी अगर आपको चेंज करना है तो सिर्फ ड्रॉप डाउन मेन्यू अवेलेबल है यहाँ पे, तो उसके लिए जो है यहाँ पे एक एरो है, उस पर क्लिक कर लीजिए और आपको यहाँ पे सारे अलग-अलग इंडेक्स जो है वो दिख जाएंगे या फिर इंडाइसेस। तो इसमें जो है Nifty 50, bank Nifty, India VIX, ये सारे इंडेक्स अवेलेबल हैं। तो अगर हमें निफ्टी 50 देखना है तो सिर्फ उस पर आप क्लिक कर लीजिए। क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि निफ्टी 50 जो है आ चुका है और इसका एटीएम प्राइस यानी एट द मनी प्राइस वो आपको दिख रहा है। यहाँ पे जो है आप प्रॉफिट एंड लॉस यानी एक दिन का प्रॉफिट और लॉस कितना हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। हाँ, अभी मार्केट जो है वो चल रहा है तो उसके वजह से आ, ये नंबर जो है वो फ्लक्चुएट भी होते हैं। इसके अलावा दोस्तों नीचे आप देख सकते हो निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक का भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आप डायरेक्टली देखना चाहते हो, आपको एक यहाँ पे लाइन ग्राफ आप बोल सकते हो दिया गया है। तो इसका ऑप्शंस कैसे चल रहे हैं बाय और सेल के लिए, एक शॉर्ट में आपको एक ग्राफिक विजुअलाइजेशन दिया गया है। नीचे की तरफ दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो fast discovery for option trading भी दिया गया है। तो आप फिलहाल जो है बैंक निफ्टी के इसमें हो यानी टैब में, और यहाँ पे निफ्टी 50, सेंसेक्स, फिन निफ्टी, ये सारी चीज़ें भी आप आराम से देख सकते हो। तो दोस्तों बैंक निफ्टी में आपको O I movers, open is equal to high, option chain, price movers, open is equal to low, flash trade और ऑप्शंस का डैशबोर्ड, ये सारी चीज़ें जो है बैंक निफ्टी रिलेटेड सारी चीज़ें दिख जाएंगी। हाँ, अगर आप निफ्टी 50 में जाओ, सेंसेक्स में जाओ, फिन निफ्टी में जाओ तो ये सारी चीज़ें जो है उनकी दिख जाएगी। तो ये ओवरऑल अगर आप टाइटल देखोगे तो आपको कॉमन दिख जाएंगे। नीचे जो है दोस्तों आपको स्कैल्पर ऑन चार्ट्स भी है। यहाँ पे कमोडिटी मार्केट्स आप देख सकते हो। एनर्जी में आपको क्रूड ऑयल है, नेचुरल गैस है, इसके अलावा गोल्ड, सिल्वर इंडेक्स, ये सारी चीज़ें भी है। अगर उनमें जाओ तो आप इनमें भी ट्रेड कर सकते हो, ऑप्शन चेन कर सकते हो यानी option trading भी कर सकते हो। सिल्वर और इंडेक्स में भी यही चीज़ अवेलेबल है जैसे आप देख सकते हो। हाँ, इंडेक्स में अगर आप चले जाओ तो यहाँ पे क्रूड ऑयल का इंडेक्स, गोल्ड, सिल्वर, ये सारी इंडेक्स भी अवेलेबल है।
नीचे की तरफ दोस्तों आपको यहाँ पे फ्यूचर ट्रेडिंग दिया गया है। यहाँ पर आप टाइटल से देख सकते हो फ्यूचर ट्रेडिंग अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप index future, stock future, O I movers, price movers, premium future, discount future, ये सारी चीज़ें भी देख सकते हो। तो नीचे की तरफ दोस्तों अगर आप देखोगे तो अलग अलग टैब जो है आपको यहाँ पे अवेलेबल है। तो एक एक करके सारे टैब में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो फिलहाल जो है हम है होम पे, आप यहाँ पे होम का आइकॉन भी देख सकते हो। अब हमें जाना है नेक्स्ट टैब पे जो कि है वॉच लिस्ट। तो दोस्तों हम आ चुके हैं वॉच लिस्ट के टैब पे। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं, हम आए हैं वॉच लिस्ट में। तो यहाँ पे जो है आप अलग-अलग वॉच लिस्ट देख सकते हो। हाँ, इन्वेस्टेड वाला आपने जहाँ पे इन्वेस्ट करा है उसकी एक वॉच लिस्ट बनी रहती है। फिर आप अलग-अलग वॉच लिस्ट जो है ये मैंने बनाई हुई है और सेटिंग से जो है आप वॉच लिस्ट निकाल भी सकते हो, ऐड भी कर सकते हो। अगर आप इस पर सिर्फ क्लिक कर लोगे तो आपको आपके वॉच लिस्ट में जो भी अपने इंडेक्स या फिर स्टॉक्स है सेव करके रखे होंगे वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो मैंने जो है धन एफ एन ओ वाले टैब में अलग-अलग सेव करके रखे। अगर आप वॉच लिस्ट में चले जाओगे तो ये भी आप अलग से देख पाओगे। और टेस्ट जो है मैंने नाम के लिए एक बना के रखा था तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। अब जो है दोस्तों आपको जाना है सेटिंग्स के आइकॉन पे। सेटिंग्स के आइकॉन पे अगर आप जाओगे तो वापस आपके जो भी वॉच लिस्ट है उनके नाम आ जाएंगे, सिर्फ उनमें कितने स्टॉक्स है ये आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। और ये जो लाइंस है इससे जो है आप आपके वॉच लिस्ट में ऊपर नीचे कर सकते हो इनकी ऑर्डर। तो आपको जो है सिर्फ ऐसे टच एंड होल्ड करना है और ऊपर और नीचे आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो जो भी आपके हिसाब से हो। अगर आपको एक नई वॉच लिस्ट बनानी है तो आपको सिर्फ यहाँ पे टैप कर लेना है, उस पर टैप कर लीजिए। तो हम जो है यहाँ पे धन, तो हमने जो है दोस्तों धन ऑप्शंस नाम का एक वॉच लिस्ट हम क्रिएट करना चाहते हैं तो हमने नाम दे दिया उसको। तो यहाँ पे आपको एक टिक मार्क दिख जाएगा, उस पर क्लिक कर लीजिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि धन ऑप्शंस नाम की एक वॉच लिस्ट बन चुकी है। अगर यही वॉच लिस्ट मुझे डिलीट करनी है तो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपको वापस सेटिंग में जाना है और जो भी वॉच लिस्ट आपको डिलीट करनी है तो फिलहाल जो है हम यही डिलीट कर देंगे। तो आपको सिर्फ उस पर टैप करना है और टैप करते ही आपको व्यू एंड एडिट रीनेम और डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप यही से डिलीट कर सकते हो या फिर नाम भी चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो मैंने एक और वॉच लिस्ट क्रिएट करी है। तो उसमें अगर ऐड करना है आपको कोई भी चीज़ तो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपको ऐड टू वॉच लिस्ट का भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आप सर्च करना चाहते हैं सीधे सीधे तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो। तो हम जो है यहाँ पे ऐड टू वॉच लिस्ट पे चले जाएंगे और इसमें जो है हम अपना फ़िलहाल इंडेक्स सर्च कर लेंगे। तो फॉर एग्जांपल हम बैंक निफ्टी सर्च कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, बैंक निफ्टी मैंने सर्च किया तो निफ्टी बैंक आ चुका है और इसके अलग-अलग टाइप के जो ऑप्शंस है वो भी आ चुके हैं। तो फिलहाल जो है हम बैंक निफ्टी ऐड कर लेंगे। ऐड करने के लिए यहाँ पे आपको एक प्लस आइकॉन दिया है, उस पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये ऐड हो चुका है। तो बैक प्रेस करेंगे तो बैक प्रेस करते ही आप यहाँ पे देख सकते हो option trading के अंदर निफ्टी बैंक जो इंडेक्स है हमने सर्च करके ऐड किया था वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। हाँ, ये जो है अभी एनएसई पे चल रहा है, यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आज का इसका प्रॉफिट एंड लॉस जो रहा है वो आपको दिख जाएगा। इसकी एट द मनी प्राइस हम कहते हैं, यानी ए टी एम प्राइस। और यहाँ पे आपको वापस इसका पी एन एल दिख जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस। हाँ, ये वाला जो है आपने अगर इन्वेस्ट करा होगा तो ये दिख जाता है और यहाँ पे जो है आपको ओवरऑल प्रॉफिट लॉस दिख जाएगा। तो इसमें जो है अगर मैं चाहता हूँ तो एक और चीज़ भी ऐड कर सकता हूँ। तो निफ्टी बैंक हम सर्च कर लेंगे वापस। तो दोस्तों हमने जो है यहाँ पे बैंक निफ्टी कॉल सर्च कर लिया है, आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हो। और नीचे जो है अलग-अलग कॉल के ऑप्शन भी आ चुके हैं। बैंक निफ्टी हमारे ऑब्वियसली इंडेक्स का नाम है। यहाँ पे जो आपको डेट दिख रही है इसको कहते हैं एक्सपायरेशन डेट। तो यहाँ पे इस दिन पे ये एक्सपायरी हो जाएगा और यहाँ पे इसकी स्ट्राइक प्राइस जो है आप यहाँ पे 5900 जो देख रहे हैं इसको हम कहते हैं स्ट्राइक प्राइस। तो स्ट्राइक प्राइस आपको इसकी दिख जाएगी और ये क्योंकि कॉल है तो यहाँ पे कॉल भी लिखा आ जाता है। तो आपको जो भी पसंदीदा या फिर आप जो भी इसमें ट्रेडिंग करना चाहते हो ऑप्शन में, तो उसमें अगर आपको ऐड करना है तो सिर्फ आपको प्लस प्रेस करना है और प्लस प्रेस करते ही आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि ये ऐड हो चुका है। तो वापस हम अगर बैक पे चले जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बैंक निफ्टी 21 अगस्त का जो है यहाँ पे ऐड हो चुका है कॉल। और इसमें वापस आपको यही चीज़ें दिख जाएंगी, एनएसई आज का प्रॉफिट एंड लॉस, फिर प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे भी, और एट द मनी प्राइस जो भी इसका चल रहा है वो भी दिख जाएगा। तो उस पर अगर हम क्लिक करते हैं दोस्तों, तो दोस्तों आप यहाँ पे आने के बाद वापस देख सकते हो ऊपर की तरफ इसका नाम है इंडेक्स का जो भी है, यहाँ पे इसके एट द मनी प्राइस, यहाँ पे काफ़ी अलग-अलग चीज़ है। यहाँ पे अभी जो है मार्केट प्राइस दिख रहा है, live, flash trade, Greeks, option trade, ये सारी चीज़ें जो है ऑप्शन चेन, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। हाँ, अभी मार्केट डेप्थ भी आपको अवेलेबल है, तो यहाँ पे बाय ऑर्डर्स दिखाई देती है और यहाँ पे जो सेल ऑर्डर है इसी ऑप्शन की, ये सारी चीज़ें दिखाई देती है। इसका बिड कितना हुआ है, कितने क्वांटिटी में यह चल रहा है और इनकी ऑर्डर कितनी लगी है ये भी आप देख सकते हैं। सिमिलरली आपको यहीं पे सेल ऑर्डर की भी दिख जाएंगे। नीचे की तरफ दोस्तों आपको वहाँ पर एक लाइन ग्राफ देखने को मिल जाता है, तो इसमें कितने बाय हुए हैं और कितने सेल हुए हैं। ये ग्रीन जो है वो बाय है और रेड जो है वो सेल है, तो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा नीचे जो है आप फॉरएवर का एक अमाउंट लगा कर रख सकते हो लिमिट, और यहाँ पे एक अलर्ट लगा सकते हो। वॉच लिस्ट में ऐड करना है तो वो भी कर सकते हो, बास्केट में ऐड करना है, फ्लैश ट्रेडिंग करना है, ये सारी चीज़ें आप यहीं पे कर सकते हो। चार्ट्स पे दोस्तों हम एक मिनट में आ जाएंगे, पर इसके पहले जो है हम नीचे जाएंगे। नीचे जाकर आप यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन स्नैपशॉट। तो ओपन इंटरेस्ट कितने हैं, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट कितना हो चुका है, ट्रेडेड कॉन्ट्रैक्ट्स कितने हुए हैं, इम्प्लाइड वोलेटिलिटी कितनी हुई है और डेज फॉर एक्सपायरी कितने हैं, ये भी आ, सारी चीज़ें यहाँ पे दिख जाएंगी। अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हैं दोस्तों तो वापस आप मार्केट्स टुडे देख सकते हो। तो आज मार्केट कितने में ओपन हुआ है, आज का हाई जो भी है वो दिख जाएगा, आज का लो जो है काफ़ी लो हो चुका था ये, तो वो भी दिख जाएगा, और प्रीवियस क्लोज जो भी था यानी जो लास्ट डे पे स्टॉक मार्केट खुला था तब क्लोज कितने में हुआ था ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इसके अलावा वापस आपको volume lower circuit, last traded, ये सारी चीज़ें नीचे भी दिख जाएगी। तो अब जो है दोस्तों हम आ जाएंगे ऑन चार्ट्स पे। ऑन चार्ट में जो है आपको दो अलग तरह के चार्ट देखने को मिल जाते हैं, चार्ट आईक्यू और ट्रेडिंग व्यू। आप जो भी चार्ट में ट्रेड करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल जो है हम ट्रेडिंग व्यू पे चले जाएंगे। तो दोस्तों आ चुके हैं हम ग्राफ पे। तो ऊपर की तरफ वापस आपको इसका नाम जो है वो दिख जाएगा, बैंक निफ्टी। यहाँ पे जो है आप तीन देख सकते हो, यहाँ पे जो है ये भी आप यहाँ पे तीन देख सकते हो। तो ये तीन का मतलब क्या है, देखिए अब ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है, ये सारे की आप ड्यूरेशन यहाँ पे कह सकते हो कि है तीन मिनट, यानी एक कैंडल में तीन मिनट का जो भी इसका प्रोग्रेस रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो कोई भी कैंडल हो, प्रॉफिट हो, लॉस हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ग्रीन हो रेड हो, पर एक कैंडल जो है वो डिनोट करती है तीन मिनट को। हाँ, आप अगर चाहते हो तो इसको चेंज भी कर सकते हो। अगर हम तीन मिनट पे क्लिक कर लेंगे और पाँच मिनट पे जाना चाहते हो आप तो पाँच मिनट का कैंडल यहाँ पे आ चुकी है, यानी एक कैंडल जो है यहाँ पे कोई भी कैंडल ले लीजिए वो है पाँच मिनट की, और यहाँ पे भी अपडेट हो जाता है कि ये पाँच मिनट की कैंडल है। इसके अलावा नीचे जो है ऑब्वियसली आपको टाइम दिख जाएगा, यहाँ पे जो है आप प्राइस देख पाओगे। अगर आपको बाय या सेल करना है तो यहाँ से भी आप कर सकते हो बाय और सेल, या फिर बाय और सेल करने के लिए यहाँ पे भी काफ़ी तरीके दिए गए हैं। उसके पहले जो है मैं आपको लेआउट भी दिखा देता हूँ। लेआउट आपको यहाँ पे अवेलेबल है। धन में काफ़ी सारे लेआउट आप लगा सकते हो। तो अगर हम इस स्क्वायर पे क्लिक कर लेते हैं तो स्क्वायर पे क्लिक कर लेंगे तो एक बारी में आपको कितने ग्राफ देखने हैं वो आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो मैं जो हूँ फ़िलहाल टैबलेट पे हूँ तो दो या तीन से मुझे नहीं लगता ज़्यादा प्रैक्टिकल है, क्योंकि मैं देख नहीं पाऊँगा ठीक से। अगर आपके पास बड़ी स्क्रीन है तो ज़रूर देख लीजिए। यहाँ पे जो है मैं दो देख सकता हूँ, तीन देख सकता हूँ। अगर आप चाहते हैं तो आठ ग्राफ भी यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग टाइप के।
तो वो भी अवेलेबल है। हाँ, अगर आप धन लेआउट पे सिर्फ क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप जो भी इंडिकेटर लगाओगे, चार्ट के सेटिंग करोगे, उसकी एक कॉपी कर सकते हो और सेव कर सकते हो। सेव करने के बाद आपका वो जो भी चार्ट है वो सेव हो जाएगा, उसके सेटिंग्स आप लोड लेआउट में जा सकते हो और उसको वापस ओपन कर सकते हो यहीं से। तो आपके सेटिंग जो है आपको 10 बार लगाने या फिर निकालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप और इस ग्राफ को जो है वो रीनेम भी कर सकते हो, तो ये काफ़ी हैंडी आ जाता है। देखिए ऊपर की तरफ धन में एक स्पेशल चीज़ आती है जो कि है यहाँ पे टैब्स। तो, तो अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे अलग-अलग टाइप के ग्राफ देखने हैं तो मुझे सिर्फ प्लस पे क्लिक करना है और मेरे वॉच लिस्ट में जो भी आ, या फिर रिसेंट सर्चेस में जो भी यहाँ पे इंडेक्स या स्टॉक चले हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। अगर आप सर्च करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ यहाँ पे सर्च कर लेना है और वो आपके ग्राफ जो है वो आ जाएगा। फॉर एग्जांपल हम निफ्टी फिफ्टी लगा लेंगे यहाँ पे। तो ऊपर की तरफ जो है दोस्तों आप देख सकते हो बैंक निफ्टी तो अवेलेबल है, मैंने निफ्टी फिफ्टी भी लगा लिया और इसमें जो है आप आराम से टॉगल भी कर सकते हो। हाँ, सिर्फ टॉगल की बात नहीं, यहाँ पे अगर आप स्क्वायर पे चले जाओगे और यहाँ पे मुझे समझिए दो चार्ट देखने हैं तो मैंने हॉरिजॉन्टल सेटअप यहाँ पे लगा लिया है। यहाँ पे देख सकते हो बैंक निफ्टी दोनों बार खुल गए हैं। पर अगर आप चाहते हो तो आपको सिर्फ एक टैब सिलेक्ट करना है, नीचे जो है बैंक निफ्टी चल रहा है, ऊपर की तरफ जो है वो निफ्टी फिफ्टी चल रहा है, तो दोनों तरफ जो है आप यहाँ पे इंडिकेटर वगैरह करके ट्रेडिंग बिल्कुल कर सकते हो। तो ये एक धन के यूएसपी मैं कहना चाहूँगा। पर हम अगर वापस चले जाना चाहते हैं एक ग्राफ के लेआउट पे, वन पे क्लिक कर लीजिए और आपका ग्राफ जो है यहाँ पे नॉर्मल तरीके से आ चुका है। इसके अलावा आप अगर ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पे जो है आप ग्राफ आराम से देख सकते हो, आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन जो है वो भी ले सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अलग-अलग टाइप के बाइंग ऑप्शन भी दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आप बाय और सेल पे जैसे मैंने पहले कहा आप क्लिक कर सकते हो। तो अगर हम बाय पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर जो है आप नॉर्मल या फिर ट्रेडिंग वाले ऑर्डर लगा सकते हो। लॉट साइज जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, मार्केट प्राइस, ये सारी चीज़ें जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको वो नहीं करना तो आप बैक प्रेस कर लीजिए। आप नॉर्मल आपका जो भी बैंक निफ्टी का पेज है उससे भी आप बाय या सेल ऑर्डर लगा सकते हैं। हाँ, बाकी के डिटेल्स तो आपको सामने ही दिए गए हैं। पर अगर आप चार्ट से लगाना चाहते हो ऑर्डर तो क्या कर सकते हो, देखिए मैंने तो बता दिया कि यहाँ पे भी प्रेस कर सकते हो, पर यहाँ पे जो है मैं, आप यहाँ पे देख रहे हो, मैं जैसे अपनी टैबलेट की पेंसिल जो है ऊपर नीचे करता हूँ, यहाँ पे एक क्रॉस हेयर आ रहा है। ये क्रॉस हेयर आप प्लस साइन जो है उसको कह सकते हैं। पर अगर मुझे बाय या सेल करना है तो मैं इजीली इस पर टैप कर सकता हूँ और यहाँ पे जो है आपको तीन अलग अलग टाइप के ऑप्शंस आ चुके हैं। तो आप बाय कर सकते हो इस प्राइस के लिमिट पे, यहाँ पे जो है आप सेल कर सकते हो इस प्राइस के स्टॉप पे, और यहाँ पे जो है आप सेल करते हो विथ स्टॉप लॉस। तो यहाँ पे ये तीनों ऑप्शंस डायरेक्टली दिए गए हैं ताकि आप फटाक से आपके बाय और सेल करके आपका प्रॉफिट बुक कर सके। इसके अलावा यहाँ पे क्रिएट न्यू ऑर्डर का भी ऑप्शन दिया गया है, उस पर अगर क्लिक करेंगे तो पूरी पूरी आप कस्टम ऑर्डर यहाँ पे बना सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मैंने क्रिएट न्यू ऑर्डर पे लगाया था, तो बाय पे हम फिलहाल है। यहाँ पे market limit, stop, stop limit, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप देख सकते हो वापस प्राइस आ चुकी है। यहाँ पे टिक्स भी है, टिक्स जो है आपके प्राइस जो है वो कितने पॉइंट से ऊपर या नीचे हो रहा है यहाँ पे दिख जाएगा, आप वो भी सेट कर सकते हो। और यहाँ पर जो है आप यूनिट्स देख सकते हो, यूनिट जो है आपकी क्वांटिटी होती है। तो एक लॉट में जो है फ़िलहाल पंद्रह यूनिट है। आप इस पॉइंट पे पंद्रह के नीचे जो है आप यहाँ पे ऑर्डर नहीं लगा सकते, क्योंकि एक लॉट में आपको बाय करना ही पड़ेगा और पंद्रह जो है इसकी मिनिमम ऑर्डर है, तो पंद्रह आपको यूनिट्स लेने ही पड़ेंगे। इसके अलावा यहाँ पे जो है आप यहाँ पे टेक प्रॉफिट का लगा सकते हो, स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। तो फिलहाल जो है हम अगर स्टॉप लॉस लगा भी देते हैं, इसके पहले जो है हम प्राइस सेट कर लेंगे। तो दोस्तों हमने प्राइस सेट कर लिए हैं टू ज़ीरो फाइव पे, टाइम इन फोर्स देख सकते हैं, और यहाँ पे इंट्राडे का भी ऑप्शन दिया गया। मैं पर्सनली चूज़ करता हूँ नॉर्मल, क्योंकि अगर आप इंट्राडे भी कर लेते हो तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल से इंट्राडे भी कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा देर आपका जो भी पोजीशन है वो होल्ड करना चाहते हो तो आप नॉर्मल से होल्ड भी कर सकते हो, तो आप जो है प्रॉफिट बुक करने के चांसेस आपके खुद के बढ़ा रहे हैं। पर अगर आप प्रो हो प्रॉपर या फिर आप इंट्राडे ही करना चाहते हो तो वो आप बिल्कुल कर सकते हो। हाँ, यहाँ पे जो है अभी बाय का ऑप्शन दिया गया है, बाय पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पर जो है क्योंकि मार्केट ऊपर चला गया बाय द टाइम हमने ऑर्डर लगाई, तो यहाँ पे जो है दोस्तों बाय लिमिट लग गई है। तो बाय लिमिट क्या होती है, क्योंकि बाय द टाइम हमने यहाँ पे ऑर्डर लगा ली तो प्राइस जो है ऊपर चल गई। हाँ, अगर आप चाहते हो तो मार्केट पे भी बाय या सेल कर सकते हो, पर हमने जो है वो लिमिट पे बाय करा था। तो आप यहाँ पे क्वांटिटी देख सकते हो, बाय लिमिट लग गई है देख सकते हो। और जब भी, भी इसकी प्राइस जो है वो टू पॉइंट ज़ीरो फाइव पे आएगी तो वो ऑटोमेटिकली ऑर्डर जो है आपकी एग्जीक्यूट हो जाएगी और आप पंद्रह स्टॉक जो है टू पॉइंट ज़ीरो फाइव के हिसाब से ही बाय करोगे। हाँ, पर एक चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है कि अगर आपकी प्राइस जो है वो जल्दी नीचे नहीं आ रही या फिर आपको जो है वो जल्दी से बाय या सेल करना है या जो भी आपकी प्रोबेबिलिटी आपको लग रही है, तो आपको सिर्फ इस पर टैप करना है क्वांटिटी पे और यहाँ पे आप ऑर्डर जो है आपकी मॉडिफाई कर सकते हो। तो फिलहाल जो है ऑर्डर मॉडिफाई कर लेंगे, प्राइस जो है वो चेंज कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो टू ज़ीरो फाइव पे हमने परचेस किया था, मार्केट धीरे धीरे नीचे आ गया और मेरे ऑर्डर जो है वो ऑटोमेटिकली सक्सेसफुल हो चुकी है। तो इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो बाई लिमिट की जगह अभी नंबर्स आ रहे हैं। तो ये नंबर्स क्या है, ये नंबर्स अगर ग्रीन है और प्लस में है तो आपका ये प्रॉफिट हो जाता है। तो अगर ये रेड में है और माइनस में आपको दिखा रहे हैं नंबर जो भी, तो आप लॉस में है। तो इसके हिसाब से फ़िलहाल जो है हम पूरे पूरे दो रुपये से या फिर तीन रुपये से हम प्रॉफिट बना रहे हैं फ़िलहाल। आपके ऑर्डर के ऊपर आप जो है वो बड़ा प्रॉफिट या लॉस आप कर सकते हो, पर फिलहाल ये डेमोन्स्ट्रेशन पर्पसेज है। हाँ, ये चीज़ दोस्तों ध्यान रखिए कि मैं कोई टाइप का फाइनेंशियल एडवाइस यहाँ पे ऑफर नहीं कर रहा, तो प्लीज़ ये मैं जो भी बाय कर रहा हूँ इसको फाइनेंशियल एडवाइस की तरह ना लें। तो दोस्तों अगर आपको मॉडिफाई करनी थी ऑर्डर तो मैंने दिखा लिया। अगर दोस्तों आपको आपकी पोजीशन रिवर्स करनी है या फिर जो हमने अभी कॉल का ऑर्डर लगाया है यहाँ पे अगर आपको पुट करना है तो आप आराम से रिवर्स भी कर सकते हो। और आपको तुरंत अगर क्विट करना है आपके प्रॉफिट को बुक करने के लिए तो आप यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक कर सकते हो और आपकी ऑर्डर जो है वो तुरंत सेल हो जाएगी और आपका प्रॉफिट बुक हो जाएगा। क्योंकि अगर आप इसमें जाकर सेल करोगे तो चांसेस है कि थोड़ा बहुत डिले हो जाएगा और आपका लॉस हो जाएगा। तो दोस्तों हम जो है अभी फ़िलहाल फॉर एग्जांपल एग्जिट करना चाहते हैं तो क्रॉस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर आपको एक कंफर्मेशन आ जाता है कि क्या आप सही में पोजीशन क्लोज करना चाहते हो, तो अगर आप श्योर है तो क्लोज पे क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो पोजीशन क्लोज सक्सेसफुली। तो इस तरह से आप चार्ट से ही बाय या सेल बिल्कुल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फ्लैश ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे फ्लैश ट्रेडिंग पे भी जा सकते हो ऑर्डर्स के टैब में, तो आपको यहाँ पे जो है बुलिश और बेरिश ऑप्शन दिख जाएंगे। बुलिश क्या होता है, देखिए अगर आपको लग रहा है कि मार्केट जो है वो धीरे धीरे ऊपर जाएगा तो आप जो है वो बुलिश है। तो अगर आपको लग रहा है कि मार्केट धीरे धीरे नीचे जाएगा तो आप है बेरिश। इस पे जो है आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल जो है एट द मनी प्राइस, यहाँ पे एक्सपिरेशन डेट, ये सारी चीज़ें दिख जाती हैं। हाँ, आपको यहाँ पे मार्जिन कितना लगेगा ये भी दिया गया है, यानी आपके धन के वॉलेट में आपको यहाँ इतने पैसे होने ज़रूरी है, नहीं तो आपको ऐड करने पड़ेंगे, आसान सी बात है। इसके अलावा अगर आप कोई दूसरे इंडेक्स में ट्रेड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, यहाँ पे निफ्टी, फिन निफ्टी, या फिर आपको अगर कमोडिटीज़ में करना है तो कमोडिटीज़ का भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आप हाईएस्ट ओ आई के तरफ से ट्रेड करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। टॉप ट्रेडेड जो भी यहाँ पे कॉल या पुट ऑप्शन बना है वो देख सकते हैं। फिलहाल जो है कॉल दिखा रहा है क्योंकि हम बुलिश वाले टैब पे, अगर हम बेरिश पे चले जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे जाकर कि पुट ऑप्शन आ रहे हैं सारे सारे। अगर आप एक्सपायरी डेट चेंज करोगे तो ऑब्वियस सी बात है उस दिन के जो भी कॉल या पुट ऑप्शन है यहाँ पे दिख जाएंगे। अगर आप ऑर्डर एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तुरंत आपका प्रॉफिट बुक करने के लिए, तो यहाँ से आपको आराम से एग्जीक्यूट इंस्टेंटेनियसली से स्वाइप करना है और आपकी जो है ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगी।
फिर आता है दोस्तों ये टैब। ये टैब जो है वो एक स्पेशल टैब हम कह सकते हैं इस ऐप के लिए, क्योंकि नॉर्मल Dhan के ऐप में ये टैब नहीं आता। ये टैब है स्ट्रेटजीज, यहाँ पर आप देख सकते हो स्ट्रेटजीज नाम है इसका। तो इसमें क्या होता है, वापस वही एक दो चीज़ें कॉमन यहाँ पे आ जाती है, जो कि है आपके इंडेक्स, इंडेक्स की प्राइस जो भी चल रही है वो भी दिख जाएगी यहाँ पे आपको। और यहाँ पे आप एक स्ट्रैटेजी बिल्ड कर सकते हैं। तो फिलहाल जो है बाय डिफ़ॉल्ट एक स्ट्रैटेजी आ चुकी है बाय और सेल के लिए। तो यहाँ पे निफ्टी 22 अगस्त की जो भी चल रही है एट स्ट्राइक प्राइस, और ये कॉल है। अगर आप बाय करना चाहते हैं तो बाय है, सेल करना चाहते हैं तो सेल है। तो बाय और सेल में अगर आपको टॉगल करना है तो सिर्फ आप कोई भी बाय या सेल वाले क्यूब को टच कर लीजिए और वो बाय या सेल पे सेट हो जाता है। इसके अलावा इसकी एक्सपिरेशन डेट जो है वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। तो 22 अगस्त पे फ़िलहाल सेट है, अगर आप चाहते हैं तो 26 सितंबर पे भी सेट कर सकते हैं। उसकी जो भी स्ट्राइक प्राइस है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, और इसकी क्वांटिटी, उसकी प्राइस, ये सारी चीज़ें जो है ट्रेडिंग के लिए ये भी देख सकते हैं। हाँ, अगर आपको एक नई बाय या सेल या फिर कॉल या पुट की स्ट्रैटेजी जो है वो ऐड करनी है यहाँ पे आपके स्ट्रैटेजी में, तो आप सिर्फ टच टू ऐड कर सकते हैं, बाय या सेल पे टॉगल कर सकते हैं, जो भी एक्सपिरेशन आपको चाहिए वो कर सकते हैं, स्ट्राइक प्राइस चेंज कर सकते हैं, आपकी जो भी प्राइस बनेगी वो आ जाएगी, और आपकी क्वांटिटी भी चेंज कर सकते हैं। फिर इसी स्ट्रैटेजी के हिसाब से आपको एक पे ऑफ दिखेगा टैब और चार्ट्स का टैब दिखेगा। तो पे ऑफ पे अगर आप चले जाते हैं तो आपके चार्ट में आपको काफ़ी चीज़ें दिख जाती है। यहाँ पे आपका स्टैंडर्ड डिविएशन 2 दिन का फ़िलहाल सेट है, अगर आप चाहते हैं तो प्लस और माइनस दबा के वो चेंज भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे चार्ट पे आ, आ, देख सकते हैं कैसे चेंजेस हो रहे हैं। यहाँ पे शो पे है तो अगर ओ आई पे चले जाते हो तो ओ आई का ग्राफ दिख जाएगा, अगर आप ओ आई चेंज पे जाते हैं तो ओ आई चेंज का भी ग्राफ यहाँ पे अवेलेबल है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्राफ की की कैसी चल रही है, तो ये टुडे, टारगेट डेट, एक्सपायरी, ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप चार्ट्स पे चले जाते हैं तो आपके चार्ट की डिटेल भी आ जाती है कि ये जो है आपके स्ट्रैटेजी का ही, ये जो है वो निफ्टी 50 का चार्ट है, तो ये भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। नीचे जाकर दोस्तों आप यहाँ पे लॉट साइज सिलेक्ट कर सकते हैं, लॉट साइज नहीं पर कितने लॉट्स लेने हैं ये सिलेक्ट कर सकते हैं। आपके ऑर्डर की टाइप यहाँ पे डिलीवरी पे है, अगर आप चाहते हैं तो इंट्राडे पे भी जा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे प्रॉफिट सिमुलेशन आप देख सकते हो कि कितना आप मैक्स प्रॉफिट, कितना मैक्स लॉस हो सकता है, आप कित कौन से पॉइंट पे ब्रेक इवन हो जाओगे, यानी जितने पैसे डाले उतने वापस आ जाएंगे और आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशो भी दिख जाएगा। वापस नीचे मार्जिन रिक्वायरमेंट वगैरह ये सारी चीज़ें और आपको कितने पैसे ऐड करने की ज़रूरत है, अगर आप चाहते हो तो टॉपअप भी यही से कर सकते हो। पर अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं करनी और आपको सिर्फ एक प्री बिल्ड स्ट्रेटजी यूज़ करनी है तो आप प्री बिल्ड पे भी जा सकते हो।
प्री बिल्ड पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे वापस आप कौन से भी इंडेक्स आप चूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल हम जाएंगे फिन निफ्टी पे फ़िलहाल, तो फिन निफ्टी का जो भी प्राइस है चल रहा है वो आ जाएगा। और यहाँ पे जो है जो भी स्ट्रैटेजी ऑलरेडी बनी हुई है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। देखिए यहाँ पे आपको बुल कॉल स्प्रेड है, बुल पुट स्प्रेड है, तो इसमें भी अलग-अलग तरह की स्ट्रैटेजी, यहाँ पे जो है दस दस स्ट्रैटेजी ईच है, यहाँ पे पंद्रह है, यहाँ पे एक है, तो इतने सारे स्ट्रैटेजीज जो है आपको अवेलेबल है। तो फॉर एग्जांपल हम अभी बेयर कॉल स्प्रेड पे चले जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी आ गई है एक्सपिरेशन डेट, कॉल स्प्रेड के आ, कैसे स्ट्रेटजीज बने हुए हैं, कौन से स्ट्राइक प्राइस पे, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती है। और यहाँ पे आप प्रॉफिट कितना, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट जो है कितना देख पाओगे, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है। अगर आप चाहते हो तो मोर पे क्लिक कर लीजिए और आपको सारी चीज़ें थोड़ी बहुत और डिटेल में दिख जाएंगी। अगर आप चाहते हो तो सी इन बिल्डर भी जा सकते हो, तो सी इन बिल्डर पे अगर आप चले जाते हो, हम बिल्डर में आ चुके हैं और आपकी जो भी स्ट्रेटेजी है प्री बिल्ड यहाँ पे ऐड हो चुकी है। वापस सेम चीज़ें यहाँ पे दोस्तों देखने को मिल जाती है, अलग अलग इंडेक्स, इसकी प्राइस, और यहाँ पे जो है कॉल्स का सेक्शन है, यहाँ पे पुट का सेक्शन है, और यहाँ पे जो है इसकी स्ट्राइक प्राइस है जो कि डार्क में लिखी गई है। तो अगर आपको कोई चार्ट देखना है तो सिंपली आप टच कर लीजिए। फॉर एग्जांपल इस पर हम टैप कर लेंगे और यहाँ पे इसके सारे डिटेल्स आ चुके हैं। फिर निफ्टी सत्ताईस अगस्त का है, कौन से स्ट्राइक प्राइस पे कॉल है, पुट है, ये सारी चीज़ें, इसके at the money price, profit and loss, open high low, previous close, ये सारी चीज़ें जो है जो मैंने पहले भी बताई थी ये आ चुकी है। सेल ऑर्डर, बाय ऑर्डर, वापस आप जो भी करना चाहते हो यहाँ पे वो भी कर सकते हो, बाय सेल, ये भी ऑप्शन सारे यहाँ पे दिए गए हैं। अगर आप चार्ट पे जाते हो तो सेम चीज़ें वापस आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। तो यही से वापस आप ऑर्डर वगैरह अगर लगाना चाहते हो तो आप आराम से ऑर्डर वगैरह पे लगा सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप एनालाइज पे जाते हो तो आपके यहाँ पे रेशो वगैरह सारी चीज़ें थोड़े डिटेल में दिखाई देंगी, ओपन इंटरेस्ट, पीसीआर, ये सारी चीज़ें भी है। पर दोस्तों यहाँ पे प्री बिल्ड प्राइस में जो है ज़्यादातर हेज वाले चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती है, तो ज़्यादा आपका लॉस जो है वो नहीं होगा। पर आप जो है वो थोड़ा इन्फॉर्मेशन लेके आप ट्रेडिंग करिए ताकि आपका बिल्कुल ही लॉस ना हो। तो दोस्तों ये था dhan option trading का ऐप। ये एक पर्पल कलर का ऐप आपको दिखाई देगा प्ले स्टोर में, इसका ऑप्शन ट्रेडिंग ही नाम है। इसका लोगो जो है कुछ इस तरह से दिखाई देता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.